Hello everyone dear friends, welcome back to natural life. दोस्तों आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ कि अगर आपके पास साड़ी की या ब्लाउज़ की या ऐसी कोई भी छोटी सी लेस का टुकड़ा है तो आप उससे क्या बना सकते हैं। मेरे पास ये एक लेस का टुकड़ा है तो ये मैंने ले लिया है और देखिए मैंने इसे डबल किया और मिडल से कट कर लिया है और एक बार इसे मैं फोल्ड करके मिडल से कट कर लूँगी। अब ये जो फोर हिस्से मेरे पास है उसका जो मेज़रमेंट है वो मैं आपको दिखाती हूँ। यह है 8.5 इंच समथिंग, आप 9 इंच भी ले सकते हैं और हाफ इंच कम है तो वो भी ले सकते हैं। अब इन सभी टुकड़े को मैं लेकर एक और बेसिक फैब्रिक लूँगी। मैंने ये पुरानी पैंट का फैब्रिक लिया है और उसके ऊपर सिलाई करके सबको अटैच कर लूँगी। तो इस तरीके से मैंने पहले एक सिलाई कर ली, इसके बाद एक के ऊपर एक रखकर इस तरीके से मैं सिलाई कर लूँगी। सिलाई करने के बाद जो भी फैब्रिक साइड में बच रहा है उसे मैं कट करके निकाल दूँगी। उसके बाद मैंने एक शॉपिंग बैग का यूज़ किया है और इसी के साइज़ की उसे कट कर लिया है। और एक हमें फैब्रिक लेना है अस्तर के लिए, वो भी मैंने इसी साइज़ से कट कर लिया है। और जो मैंने सिंपल फैब्रिक लिया था ना, उसे मैंने शॉपिंग बैग के साथ इस तरीके से अटैच कर लिया है। उसके बाद इसे मैं मिडल से फोल्ड करूँगी और उसे मिडल से कट कर दूँगी तो ये दो हिस्सों में डिवाइड हो जाएगा। और इसी के साइज़ की मैं एक ज़िप लूँगी और ज़िप को देखिए यहाँ पर इस तरीके से उल्टा रखकर स्टिच कर लूँगी। उसके बाद हमें इसे सेकंड साइड पर टर्न करना है और ऊपर भी हम प्रेस स्टिच कर लेंगे। अब लेंगे हम इसका सेकंड हिस्सा और इसे भी हम जिप के ऊपर इस तरीके से रखेंगे और सिलाई कर लेंगे। उसके बाद हम इसे भी इस तरीके से टर्न करेंगे और यहाँ पर भी हम ऊपर सिलाई कर लेंगे। सिलाई करते वक्त खास खास ध्यान रखें कि बीच में रनर ना अटके, नहीं तो आपकी नीडल टूट सकती है। सेम इसी तरीके से हम सेकंड हिस्से को लेंगे और उसे भी मिडल से कट कर लेंगे और सेम इसी तरीके से हम जिप अटैच कर लेंगे। अब इसका जो मेज़रमेंट हो रहा है वो मेरा है 4.5 बाय 9 इंच और ये जो मेरा टोटल हो रहा था वो 8.5 बाय 8.5 इंच ही हो रहा था। अब जो हमारा रेडी, जो पॉकेट हमने रेडी किया उसे हम फोल्ड करके जो बेसिक फैब्रिक था, हम लेस वाला हमने रेडी किया था, उसके ऊपर इस तरीके से रखेंगे और सेकंड हिस्से को, सेकंड जो जिप वाला हमने रेडी किया था उसे भी इस तरीके से हम रखेंगे यहाँ पर और यहाँ पर सिलाई करके दोनों को अटैच कर लेंगे हम। सिलाई करने से पहले अगर आप इसे कट करना चाहते हैं तो पहले भी जो भी एक्स्ट्रा है उसे कट कर सकते हैं, या फिर सिलाई करने के बाद भी जो भी एक्स्ट्रा लग रहा है उसे आप कट कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर इस तरीके से सिलाई करने के बाद इसे कट कर लिया है।
अब मेरे पास एक्स्ट्रा लेस नहीं थी, इसलिए मैंने अलग कलर का एक फैब्रिक लिया है, इसमें मैच करता। यह है थ्री बाय फाइव इंच का और इसमें देखिए ऐसे ही दो फैब्रिक मैंने लिए हैं और इन दोनों को सिलाई करके मैं अटैच कर लूँगी थ्री साइड से। अब इसके कॉर्नर कट कर लेंगे और इसे हम राइट साइड पर टर्न कर लेंगे। राइट साइड पर टर्न करने के बाद यहाँ ऊपर भी मैं प्रेस स्टिच कर लूँगी। उसके बाद मैंने लिया है एक वेलक्रो और एक साइड वेलक्रो की हम यहाँ पर अटैच करेंगे और इस हिस्से को हम जो हमारा बेसिक रेडी किया था वहाँ पर मिडल में अटैच कर लेंगे। अब मैंने प्लेन फैब्रिक की स्ट्रिप ली है और स्ट्रिप की चौड़ाई टू इंच है। इसे हमें दोनों साइड पर इस तरीके से रख कर सिलाई करनी है और बाद में हम इसे राइट साइड पर टर्न करेंगे और यहाँ डबल फोल्ड करते हुए ऊपर सिलाई करेंगे। तो देखिए ये इस तरीके से बहुत ही अच्छी फिनिशिंग के साथ रेडी होगा। अब हमें थोड़ी सी लंबी स्ट्रिप लेनी है, जो बची हुई साइड है वहाँ पर भी हम इस स्ट्रिप को साइड में फोल्ड करेंगे और इस तरीके से सिलाई कर लेंगे। अब इसे हम राइट साइड पर टर्न करेंगे और यहाँ पर हमें डबल फोल्ड करते हुए सिलाई कर लेनी है। तो देखिए ये बहुत ही अच्छी फिनिशिंग के साथ इस तरीके से हमें रेडी कर लेना है। तो ये मेरा दोनों साइड रेडी हो चुका है। अब देखिए यहाँ पर मेरा वेलक्रो अटैच करना बाकी था। तो सबसे पहले हम जब बेसिक रेडी करते हैं उसी वक्त भी हम यहाँ पर वेलक्रो अटैच कर सकते हैं, तभी मेरा रह गया था। तो अब देखिए मैं यहाँ पर इस तरीके से इसे पकड़ूंगी और पहले मैं मार्क कर लूँगी यहाँ पर और उसके बाद मैं यहाँ पर देखिए अटैच कर लूँगी इस तरीके से। तो ये हमारा बहुत ही इजीली वेलक्रो अटैच हो चुका है। अब यहाँ पर थ्रेड दिख रहे हैं तो मैं कोई भी सो पीस अटैच करूँगी। मैं यहाँ पर इस तरीके की पिन लगा रही हूँ। आप कोई भी बटन लगा सकते हैं या फिर टेसल्स लगा सकते हैं, अपनी पसंदगी का कोई भी यहाँ पर सो बटन लगा सकते हैं। सो गाइस देखिए ये हमारा इस तरीके का एक हैंड पर्स रेडी हो चुका है। बहुत ही आसान तरीका है और इसमें हमने फोर पॉकेट बनाए हैं। इस तरीके के क्लच बैग सबको बहुत ही पसंद आते हैं और सबके लिए यूज़फुल होते हैं। तो आप अपने लिए या फिर किसी को गिफ्ट करने के लिए बना सकते हैं। आई होप लेस को यूज़ करने का ये आइडिया आपको बहुत पसंद आया होगा। तो प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। ऐसे ही और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए जय भारत।